Hello and welcome to Jam Chem and PadhRe IIT JAM app. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। तो NVS 2019 के पेपर का हम डिस्कशन कर रहे थे, दो पार्ट जिनमें पहले 40 क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। होप कि आपको सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। तो ये हमारा पार्ट नंबर 3 है, इसमें जो लास्ट 20 क्वेश्चन है वो हम डिस्कस कर रहे होंगे NVS 2019 के। तो चलिए भाई सीधा स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 EAN rule का ये क्वेश्चन है और आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा जो है ओबे नहीं करेगा EAN rule को, ओबे नहीं करेगा EAN rule को। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले अगर बात करें MN, EAN rule कैसे निकालते हैं। इफेक्टिव एटॉमिक नंबर सिडविक्स नाम के साइंटिस्ट ने इसको दिया था। तो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कैसे निकाला जाएगा? मैग्नीज के अगर आप एटॉमिक नंबर की बात करेंगे 25 होता है, तो 2 की मल्टीप्लाई करोगे तो 50 हो जाएगा, प्लस में 2 टाइम्स इंटू में 10 कार्बोनिल है, इसलिए ये जो आया है इसको डिवाइड करना पड़ेगा 2 से। प्लस एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ Mn और Mn के बीच में भी बॉन्ड है, इसलिए आपको यहाँ पे 2 और ऐड करने पड़ेंगे। तो जब आप इसको देखेंगे तो ये 2 ऐड क्यों किया है, क्योंकि Mn2 है यहाँ पे, इसलिए। तो इसको जब आप देखोगे 36 आ गया। तो मैग्नीज से जो नेक्स्ट नोबल गैस होती है वो आपका क्रिप्टॉन ही होती है, 36 ही होती है। इसका मतलब पहले वाला कॉम्प्लेक्स EAN rule को फॉलो करता है। इसमें अगर आप देखेंगे क्रोमियम का एटॉमिक नंबर 24 होता है, प्लस में 2 टाइम्स कर देंगे आपका, 2 टाइम्स कर देंगे 6, ठीक है, क्योंकि 6 कार्बोनिल है, एक कार्बोनिल 2 इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, तो कुल मिला के इसका भी 36 आ गया, यानी कि नोबल गैस, यानी कि ये भी आपका फॉलो करेंगे EAN rule को। लेकिन जब आप वेनेडियम की बात करते हैं तो इसका इफेक्ट, इसका जो एटॉमिक नंबर वो 23 होता है, प्लस में आप ऐड करेंगे 12 तो ये 35 ही रह गया। इसका मतलब इसको 36 होना चाहिए था, बट ये 35 पे ही रह गया। तो according to Sidgwick's effective atomic number rule ये वाला कॉम्प्लेक्स EAN rule को फॉलो नहीं करता है। अगर आप इसको ये फॉलो करवाना चाहते हैं तो एक इलेक्ट्रॉन इसको लेना पड़ेगा, एक इलेक्ट्रॉन के इसके ऊपर लेना पड़ेगा, जिससे कि 36 हो जाएंगे और ये EAN rule को फॉलो करने लग जाएगा। अगर आप लास्ट ऑप्शन की बात करेंगे तो आयरन का एटॉमिक नंबर 26 होता है, 2 इंटू में 5 करेंगे तो ये भी आपका 36 बन जाएगा, ये भी आपका 36 बन जाएगा। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर थर्ड आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, what is the structure of this complex. देखिए ये बार बार आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे। अगर इसकी भी अगर आप बात करेंगे यहाँ पे भी निकल +2 ऑक्सीडेशन स्टेट में आएगा। इसके ऊपर तो कोई चार्ज नहीं होता, बट एक निकल के ऊपर माइनस होता तो दो के ऊपर -2 और निकल के ऊपर 2 पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अगर निकल के ऊपर 2 पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा तो 3d8 बनेगा यहाँ पे, और सेम वही कहानी बनेगी जो NiCl4 2 negative के लिए बनी थी।
1 2 3 4 और 5। इसी प्रकार 1 2 3 4 5 6 7 8। अब यहाँ पे क्लोरीन वीक फील्ड लिगेंड होता है और साथ में इसकी भी कोई ऐसा नहीं कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता हो, तो यहाँ पे कोई पेयरिंग होने वाली नहीं है, और नहीं पेयरिंग होगी तो sp3 hybridisation हो जाएगी, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो ही होंगे, तो इसकी शेप भी आपका बेसिकली टेट्राहेड्रल ही होगी। ट्राइगोनल प्लेनर तो हो ही नहीं सकती क्योंकि आपका कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, लीनियर भी नहीं हो सकती। बात थी स्क्वायर प्लेनर एंड टेट्राहेड्रल में, तो बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका टेट्राहेड्रल ही इसकी जो है स्ट्रक्चर होगी। देखिए भाई बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है आपका, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से रिलेटेड किया गया है। What is the unit of conductance? तो हम सबको पता होता है कि जो आपका कंडक्टेंस क्या होता है, it is the reciprocal of resistance. तो रेजिस्टेंस की जो यूनिट होती है that is ohm, resistance की यूनिट ओम होती है। तो जो कंडक्टेंस होता है आपका सी, उसको आप काफी तरीके से दिखा सकते हैं। एक तो आप इसे ओम इनवर्स बोल सकते हैं, या फिर दूसरा आप इसे महू MHO भी बोल सकते हैं, या फिर इसकी जो SI unit होती है that is siemens, that is siemens. तो ये तीन यूनिट है जो आपका यहाँ पे ज्यादातर देखी जाती हैं कंडक्टेंस की, ओम इनवर्स, MHO mho and Siemens. तो ज्यादातर इसमें अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा सेकंड। बहुत ही इजी क्वेश्चन ये था। Charles law is observed at, तो देखिए भाई डिफरेंट आपको गैस के लॉज पढ़ाए जाते हैं, जैसे बॉयल्स लॉ में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, तो चार्ल्स लॉ की खास बात क्या होती है कि यहाँ पे आपका प्रेशर कांस्टेंट होता है। क्या होता है? प्रेशर को हम फिक्स रखते हैं। अगर कांस्टेंट टेम्परेचर हो तो उसे हम बेसिकली बॉयल्स लॉ बोलते हैं। अगर आपका वॉल्यूम फिक्स रखी जाए तो वो फिर आपका कौन से वाला बन जाएगा भाई, एक और लॉ होता है तो वो बन जाएगा इस प्रकार से। तो ये बात ध्यान रख सकते हैं। तो चार्ल्स लॉ is observed जब आपने यहाँ पे प्रेशर को कांस्टेंट रख दिया तो उस टाइम जो लॉ है या जो वहाँ पे डेफिनेशन आती है वो चार्ल्स लॉ की होती है। Ascorbic acid is found in, देखिए विटामिन सी का केमिकल नेम ही होता है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी का केमिकल नेम होता है ascorbic acid is found in, so वो विटामिन सी के अंदर ही पाया जाता है एस्कॉर्बिक एसिड। और विटामिन सी का केमिकल या IUPAC name बोल सकते हैं कि वही आपका एस्कॉर्बिक एसिड होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा भाई, इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे गलत दिया हुआ है, इन्होंने की में गलत दिया हुआ है। तो what is the stability order of inert gas? तो देखिए अगर हम बात करें, ये यहाँ दिखाए गए हैं आर्गन, क्रिप्टॉन एंड जीनोन। तो आप खुद ही एक बात देख के बता सकते हैं कि जीनोन ही कॉम्प्लेक्स बनाता है।
तो जीनॉन ने कॉम्प्लेक्स बनाए कैसे? जब वो रिएक्टिव हुआ, और वो रिएक्टिव हुआ क्यों होगा? देखिए डाउन the group जाने से, जब आप डाउन the group जाएंगे तो साइज इंक्रीज करता है, और साइज इंक्रीज करने से जो इलेक्ट्रॉन है आपका एंड जो न्यूक्लियस है उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम रहती है, तो रिएक्टिविटी बढ़ती है। डाउन the group जाने से रिएक्टिविटी बढ़ती है। अगर डाउन the group जाने से, देखिए नोबल गैस या इनर्ट गैस पहचानी जाती है अपनी इनर्ट बिहेवियर के लिए कि वो किसी से रिएक्शन नहीं करती है, बट अगर वो रिएक्ट करने लग जाएंगी इसका मतलब वो अनस्टेबल होती जा रही है, उनका स्टेबिलिटी ऑर्डर कम होता जा रहा है। तो डाउन the group जाने से स्टेबिलिटी डिक्रीज करती है। हालांकि यहाँ पे गलत दिखाया गया है, ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर नहीं होगा, आप बिल्कुल इसको करेक्ट कर सकते हैं। तीसरा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, थर्ड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। आर्गन की स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी, उसके बाद क्रिप्टॉन की स्टेबिलिटी होगी एंड सबसे कम स्टेबिलिटी होती है आपका जीनोन की। और आपने देखा भी होगा कि जीनोन ही बहुत सारे कॉम्प्लेक्स की फॉर्मेशन भी करता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो थर्ड आएगा, न कि फोर, जो कि आंसर की में दिया हुआ था, गलत दिया हुआ है। ये क्वेश्चन एफ ब्लॉक से रिलेट किया गया, ये समझते हैं क्या कह रहा है। Which of the following is decreasing order of reducing strength of the lanthanides. तो decreasing order of reducing strength आपसे पूछी जा रही है, तो क्या होगी? देखिए स्टूडेंट, अगर इस क्वेश्चन को आप समझना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का आइडिया लेना पड़ेगा। एक है EU2 positive, एक है YB2 positive and एक है आपका SM2 positive. तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे होता है आपका 4f7, यानी कि यह हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। दूसरा अगर आप देखेंगे यहाँ से तो ये आपका होता है 4f14 and इसको अगर आप देखेंगे तो ये मे भी होता है आपका 4f6 होता है शायद ये, ठीक है। तो अगर आप देखें ये जो दोनों आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख पा रहे हो पॉजिटिव 2 में, तो ये काफ़ी ज़्यादा, ये हाफ फील्ड हो गई एंड ये आपका ये भी आपका फुली फील्ड हो गई। तो ये इलेक्ट्रॉन लेना पसंद नहीं करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन का लेन देन चाहते नहीं है, है ना। तो इसलिए इनकी जो रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ होगी वो यूजुअली कम होगी SM2 positive से। तो SM2 positive तो चाहता ही है कि भाई मुझे इलेक्ट्रॉन मिल जाए काफ़ी अच्छे तरीके से, है ना, तो ये तो चाहता ही है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये दोनों ऑप्शन, एक ये वाला ऑप्शन यहाँ से कैंसिल आउट हो जाता है एंड एक ये वाला ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाता है। तो अब है SM2 positive and यहाँ पे भी आपका SM2 positive है। अब यहाँ पे बाकी का जो ऑर्डर देखा जाता है, जब भी आप यहाँ से देखिए, जब भी आप लेफ्ट टू राइट जाते हैं किसी भी मान लो लेंथेनाइड सीरीज में, तो वहां पे आपका लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से साइज डिक्रीज करता है। लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से साइज डिक्रीज करता है। तो आप थोड़ा बहुत बोल सकते हैं कि उनकी जो रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ है वो बेसिकली इंक्रीज करेगी, इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी इंक्रीज करती है। आप थोड़ा बहुत इसको इस तरीके से समझ सकते हैं। इसलिए यहाँ पे आपका YB2 positive दूसरे नंबर पे है एंड EU2 positive सबसे कम है। हालांकि अगर आप इसका बिल्कुल एग्जैक्ट आइडिया चाहेंगे तो आपको इलेक्ट्रोड, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का आइडिया होना चाहिए, इनके रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू होती है और उससे ही हम इसका बिल्कुल अच्छे से और वेरीफाइड आंसर कर सकते हैं। हालांकि काफ़ी हद तक ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, what is the oxidation state of chlorine in this complex. तो यहाँ पे देखिए भाई 2x हो गया एंड आपका प्लस में 2 - 2 इंटू में 7 करोगे is equal to 0 करोगे तो यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी +7, यहाँ से जो x की वैल्यू आ जाएगी that is +7। सो इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर आपका सेकंड वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ये रहा the nucleoside composed of adenine with beta D ribose. देखिए भाई जो एडेनाइन है ये बेसिकली आपका एक नाइट्रोजीनियस बेस होता है, नाइट्रोजीनियस है ना, एडेनाइन क्या होता है आपका नाइट्रोजीनियस बेस होता है, एंड बीटा डी राइबोज एक ये आपका बेसिकली पेंटोज शुगर होता है। क्या होता है ये एक आपका पेंटोज शुगर है। तो जब भी आप nitrogenous base and pentose sugar को मिलाते हैं तो वहां से आपको मिलता है न्यूक्लियोसाइड, और एडेनाइन से जो आपका न्यूक्लियोसाइड बनता है उसका नाम होता है एडिनोसाइन। क्या नाम हो जाएगा इसका? एडिनोसाइन इसका नाम हो जाएगा। एडेनिन के द्वारा जो आपका न्यूक्लियोसाइड बनता है उसका नाम हो जाएगा एडिनोसाइन। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट। ये आपका जो है नेचुरल प्रोडक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन भाई बहुत बढ़िया क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन में अक्सर बच्चे गलतियां कर जाते हैं। तो बहुत सारे बच्चे, वैसे तो इसमें आंसर है ही नहीं ऐसा कि 9 आंसर आ जाए, और हालांकि देखिए this is strong acid, तो इसकी ये वाली वैल्यू है, तो आपको एग्जैक्ट बताना है कि पीएच क्या होगी। देखिए अगर आपकी जो कंसंट्रेशन की वैल्यू बहुत कम हो, है ना, जैसे यहाँ पे ये बहुत कम आ रही है, 10 की पावर -9 आ रही है, तो ये वैल्यू बहुत कम होती है। तो फिर आपको वाटर के द्वारा जो आपका बेसिकली वैल्यू होती है उसको भी कंसिडर करना होता है, है ना। वैसे तो हम कंसिडर करते नहीं अगर हायर वैल्यूज होती हो, बट यहाँ पे वैल्यू बहुत कम है तो 10 की पावर माइनस और प्लस यहाँ पे किया जाता है जो वाटर के द्वारा होती है 10 की पावर -7। तो इसको अगर आप देखेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं 0.01 इंटू में 10 की पावर -7 हो जाएगा ये भी, और प्लस में 10 की पावर -7। ठीक है, ये बातें आ गई हैं यहाँ से। अगर आप यहाँ पे इनकी कंसंट्रेशन की बात करेंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरीके से आपको लेना पड़ेगा, या अभी लॉग लगाने की जरूरत नहीं है। तो इसको जब आप देखेंगे तो यहाँ से आ जाएगा 1.01 इंटू में 10 की पावर -7। तो अभी लॉग मत लगाइए चाहे यहाँ पे, अभी ये सिर्फ H positive की कंसंट्रेशन है, वैल्यू कम होने की वजह से हमने इसको इस तरीके से लिया है। तो ये आपका H positive की कंसंट्रेशन आ गई। अब आपको ये लेनी है और इससे आपको आंसर लगाना है। तो अगर आप इससे आंसर लगाएंगे तो कैसे, आप सभी को पता होगा कि pH is equal to minus log and concentration of H positive होता है। तो यहाँ पे Log and concentration of करेंगे 1.01 इंटू में 10 की पावर -7। तो इसका भी तरीका बता रखा भाई मैंने, जो 10 की पावर में होता है उसको सीधा आगे लिख दो, है ना, जो 10 की पावर माइनस में जो टर्म होती है उसको सीधा आगे लिख दो एंड माइनस कर दो जो आपका लॉग 0.01 है। तो आप जब इसको सोल्व कर रहे होंगे, इस वैल्यू को सोल्व करेंगे तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा फोर्थ। आपका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा फोर्थ। हालांकि जो ये ऑप्शंस आपको नजर आ रहे हैं काफ़ी क्लोज दिए गए हैं, इतना क्लोज नहीं देना चाहिए, है ना, थोड़ा सा वेरी करना चाहिए था, तो काफ़ी क्लोज दिए गए हैं, बट आप एग्जैक्ट निकालेंगे तो बिल्कुल सही आ जाएगा आपका ये। तो यहाँ पे जो मेन बात थी वो ये थी कि ये ऐड क्यों किया है, उसका रीजन है कि इसकी कंसंट्रेशन काफ़ी कम है। अगर आप डायरेक्ट निकालते हो तो 9 वैल्यू आएगी, और किसी भी एसिड की पीएच 9 कैसे हो सकती है, है ना, तो थोड़ा सा समझ सकते हैं। तो ये जो 10 की पावर ये क्या गया है, ये ड्यू टू वाटर ऐड किए गए हैं, ड्यू टू वाटर के अंदर जो H positive की कंसंट्रेशन होती है वो ऐड इसमें की गई है। चलिए भाई अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Question number 51, which of the following is decreasing order of oxidising power of halogens. देखिए ऑक्सीडाइजिंग पावर ऑफ हैलोजन्स की अगर आप बात करेंगे, ये खुद का क्या चाहते हैं, रिडक्शन चाहते हैं। इनके ये खुद का रिडक्शन करते हैं तो किसी दूसरे को ऑक्सीडाइज करेंगे, तो जो रिड्यूसिंग पावर होती है सबसे ज़्यादा होती है फ्लोरीन की, है ना, फ्लोरीन की। उसके बाद क्योंकि ये देखिए भाई डाउन the group जाने से आपका इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी ना वो कम होती जाती है, है ना। अगर वो कम होती जाएगी तो उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर भी डिक्रीज करती जाएगी। हालांकि आप इनका जो आइडिया लगा सकते हैं, जो इनका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है उनकी वैल्यू से, लेकिन बिल्कुल सिंपल तरीका ये है, जब डाउन the group जाओगे तो इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी बढ़ती है। अगर इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी बढ़ेगी तो रिड्यूसिंग पावर बढ़ेगी, ना कि ऑक्सीडाइजिंग पावर, वो डिक्रीज करेगी। इसीलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 4 लगाया गया है, जो कि बिल्कुल करेक्ट भी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा भाई, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। Which of the following correct increasing order of ionization energy. तो ये सारे जो आप देख पा रहे हैं नोबल गैसेज हैं, नोबल गैसेज हो या कोई भी गैसेज हो, अगर आप डाउन the group जाएंगे, अगर आप किसी भी पीरियड में डाउन the group जाते हैं, किसी भी सॉरी ग्रुप में डाउन the group जाएंगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी पक्का ही डिक्रीज करती है। उसका रीजन ये होता है क्योंकि डाउन the group जाने से साइज इंक्रीज करता है, क्योंकि डाउन the group जाने से साइज इंक्रीज करता है, इसलिए helium, neon, argon and krypton, और हीलियम is the most, इसकी हाईएस्ट आयोनाइजेशन एनर्जी होती है पूरी पीरियोडिक टेबल में, highest ionization energy in complete periodic table, पूरी पीरियोडिक टेबल में हाईएस्ट आयोनाइजेशन एनर्जी किसकी होती है, हीलियम की होती है, बाकी सबकी उससे कम ही होती है। इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा 3 is the correct answer. देखिए भाई इस क्वेश्चन को मैं आपके लिए ही दे रहा हूँ बेसिकली, आप इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप सभी स्टूडेंट्स ने ट्राई करना है।
और आप अपने लेवल पे इसको देख लीजिएगा कि क्या आएगा। मुझे कुछ अच्छे से इस क्वेश्चन का समझ में आ नहीं रहा है तो इसकी एक्सप्लेनेशन मैं नहीं दे पा रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन केमिकल काइनेटिक्स से रिलेटेड है एंड इजी क्वेश्चन है। For every 10 degree Celsius rise of temperature what is the rate of reaction. तो ये बिल्कुल भाई आपको पढ़ाया जाता है, एक छोटा सा टॉपिक होता है 5-10 मिनट का। ऑलरेडी मैंने केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ाया हुआ है, अगर आपने मेरे लेक्चर देखे हैं तो। अगर आप 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ाएंगे तो रेट ऑफ रिएक्शन आपका 2 फोल्ड या 2 टाइम्स इंक्रीज करेगा, है ना। वैसे तो पता ही है भाई टेम्परेचर बढ़ाने से जो कोलिजन्स है वो फास्ट होंगे and rate of reaction increase करेगा, लेकिन वो कितने टाइम्स इंक्रीज करता है, 10 डिग्री बढ़ाने पे 2 टाइम्स इंक्रीज करता है। ऑलरेडी इसके लिए आपको फॉर्मूला भी लिखवाया जाता है और बाकी इस चीज़ को आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भाई बहुत बढ़िया रिएक्शन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पूछी गई है। साइक्लोहेक्सेनोन आपसे यहाँ पे बोला है कि ये रहा जी आपका साइक्लोहेक्सेनोन, इसकी रिएक्शन करवानी है डाइजोमीथेन के साथ, यानी कि CH2NH2 के साथ भाई। तो जिन भी बच्चों ने भाई मेरे लेक्चर्स अच्छे से देखे होंगे ऑलरेडी ये आपको वहाँ पे करवाया हुआ है, है ना, इंटरमीडिएट्स के अंदर आपको मिलेगा। तो सबसे पहले क्या होगा ना, यहाँ पे इसके ऊपर डेल नेगेटिव होता है और इसके ऊपर डेल पॉजिटिव होता है। तो ये सबसे पहले यहाँ पे एज ए न्यूक्लियोफाइल के तौर पे अटैक करेगा कुछ इस तरीके से। जैसे ही ये अटैक करेगा तो यहाँ पे जो सिचुएशन आ जाएगी वो आएगी O के ऊपर हो जाएगा नेगेटिव चार्ज एंड यहाँ पे आपका CH2 and ये आपका N2 के ऊपर पॉजिटिव ही रहेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा that is rearrangement. यहाँ पे रीअरेंजमेंट, ये वाला ऑक्सीजन वापस यहाँ पे नीचे अटैक करेगा, इस वाले बॉन्ड को आपने तोड़ देना यहाँ से, इस वाले बॉन्ड को, जैसे मैं अभी हटा के भी दिखा देता हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियरिटी आ जाए। सॉरी, इसको एक बार दोबारा करेंगे भाई। हाँ, तो इसको आपका देख लेना कुछ इस तरीके से। जैसे ही आपने यहाँ पे देखो ये बॉन्ड टूटा होगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ गया होगा और यहाँ पे नेगेटिव आ गया होगा, ये इसके साथ जोड़ दो और N2 को यहाँ से बाहर निकाल दो। तो जैसे इसके साथ जोड़ेंगे 1, उसके बाद 2, उसके बाद 3, उसके बाद 4, उसके बाद 5, उसके बाद 6 और उसके बाद 7, यानी कि यहाँ पे बनेगा your heptanone बन जाएगा भाई। क्या बन जाएगा यहाँ पे आपका C double bond O, तो यहाँ पे आपका बनेगा हेप्टेनोन। तो ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आना था। जब भी आप साइक्लोहेक्सेनोन की रिएक्शन करवाएंगे, देखिए ये जो डाइजोमीथेन आप देख रहे हैं ना, ये काफी तरीके से काम करता है, एज ए न्यूक्लियोफाइल के तौर पे भी काम करता है, एज ए बेस के तौर पे भी काम करता है एंड और भी बहुत तरीके से ये काम में आता है। तो ये बहुत बढ़िया रिएक्शन थी। सबसे पहले एज ए न्यूक्लियोफाइल के तौर पर अटैक किया, ऑक्सीजन वापस आया एंड यहाँ से आपका बेसिकली कुछ इस तरीके से ये आपका रीअरेंजमेंट पॉसिबल होती है यहाँ पे, और फाइनल प्रोडक्ट जो आपका बनता है heptanone is your correct answer.
Next question is related to theory of gases. The van der Waals equation pressure correction is represented by. जो वान डर वाल इक्वेशन में जो प्रेशर करेक्शन होती है उसको किस प्रकार से रिप्रेजेंट किया जाता है, उसको किस प्रकार से। देखिए अगर हम बात करें, हमारी आइडियल गैस इक्वेशन क्या कहती है, PV is equal to nRT, PV is equal to nRT। तो ये जो प्रेशर होता है ये आपका आइडियल प्रेशर होता है। अब अगर आप देखेंगे जब भी हम करेक्शन करते हैं according to van der Waals gas equation, तो बात ये होती है कि वो ये मान के चलते हैं, कौन बेसिकली जो आपका काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में बोलेंगे आप, या मेन बात ये देखिएगा कि आपका आइडियल गैस जब हम मान के चलते तो वहाँ पे ये बोलते हैं कि जो आपके पार्टिकल्स होते हैं गैस के पार्टिकल्स, इनके बीच में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होती। जब आइडियल गैस के केस में क्या मानते हैं कि इनके बीच में नो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, इनके बीच में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है। बट जब आप रियल गैस मानते हैं तो इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कंसिडर किया जाता है, इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कंसिडर किया जाता है। अगर ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहाँ पे होगी तो ये जो कोलाइड कर रहे थे, ये जो प्रेशर पहले जनरेट कर रहे थे, वो प्रेशर अब कम हो जाएगा, है ना। वो प्रेशर अब क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। समझ में आ रही है ना बात? क्यों? क्योंकि अब इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है। जैसे वो फ्रीली जाके टकरा रहे थे, अब वो ऐसा टकरा नहीं पाएंगे, ये प्रेशर कम हो जाता है और इसी को करेक्ट भी किया गया था। तो ये बात बिल्कुल सही है कि जो आइडियल प्रेशर होता है, एक तो जो ऑब्जर्व करते हैं वो और प्लस में जो करेक्टेड किया है वो, इन दोनों का सम होता है, इसको हम बोल सकते हैं यहाँ पे। क्यों? क्योंकि जो आपने करेक्ट किया है वो एंड जब आप ऑब्जर्व किया था वो, दोनों को मिलाएंगे तभी जाके तो वो आइडियल बनता है ना। तो ये जो करेक्टेड वाला है ये कम हो गया था आइडियल में से, है ना। या फिर आप इसको ऐसे भी इसी टर्म को अगर आप ऐसे समझना चाहते हैं, ऐसे समझिए कि जो आपका P observe होता है रियलिटी में वो आपका P ideal minus P corrected होता है, है ना। इस तरीके से अगर आप समझेंगे तो भी आपको बहुत आसानी से चीज़ें समझ में आएगी। तो ये एक्चुअल में वो बात होती है और ये बिल्कुल सही भी है, बस लिखने का तरीका अलग तरीके से लिखा गया है, इसलिए समझने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। Which of the following highest ionization enthalpy, highest enthalpy of formation. तो किसको बनने के लिए हाईएस्ट एंथैल्पी निकलेगी? तो पक्का ही HF को बनने में, क्योंकि ये जो बॉन्ड बनता है ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनता है। तो जितना ज़्यादा भाई आपका बेसिकली स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनेगा उतनी ज़्यादा ही एंथैल्पी रिलीज हुई होगी। इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। और इस बॉन्ड को तोड़ना सबसे मुश्किल होता है, इसीलिए ये कम एसिडिक नेचर का होता है। तो ये बिल्कुल सही है, इसका आंसर आप फर्स्ट बोल सकते हैं। Select the product of the following reaction. तो भाई ये आपका बेसिकली कुछ इस प्रकार से एक कॉम्प्लेक्स दिया गया है, BBr3 plus में 3H2 के साथ इसकी रिएक्शन करवाई गई है। तो आपको बताना है कि यहाँ पे आपका क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो एक है जी दो बोरेन मिलेंगे आपको एंड आपका 6HBr बाहर निकलेगा उसके बाद B2H6 diborane बनेगा और 3Br2 बाहर निकलेगा। तो इसकी भी अगर इसको आप थोड़ा सा समझेंगे ध्यान से, इसका आंसर हालांकि फर्स्ट दिया गया अभी, और मैंने भी जो पता किया लगभग इसका आंसर फर्स्ट ही लग रहा था, ठीक है ना, इसका आंसर फर्स्ट ही लग रहा था। फिर भी मैं इसके ऊपर ज़रूर क्वेश्चन मार्क लगा देता हूँ, आप अपने लेवल पे इसको एक बार ज़रूर वेरीफाई कर लेना, हो सकता है कि इसमें भी थोड़ा बहुत ऑब्जेक्शन मिल जाए आपको, ठीक है। Next question, de Broglie relation is represented. तो भाई डी ब्रोगली की बहुत ही आसान तरीके से समझा जा सकता है। E is equal to mc square and E is equal to hc by lambda. इस तरीके से अगर आप समझेंगे तो बहुत आसानी हो जाती है इसको समझने में। तो इस C से ये C cancel out हो जाता है, तो लैम्डा जो होता है वो आपका h by mc या mv होता है, और इसी को हम मोमेंटम भी बोलते हैं, इसी को हम मोमेंटम भी बोलते हैं। तो जो लैम्डा होगा यानी कि wavelength is equal to h and divide by या तो आप mc या mv या फिर आप इसे p momentum से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट रिप्रेजेंटेशन दे रहा है, ठीक है। तो डी ब्रोगली हाइपोथेसिस रिलेशन यही होती है। तो भाई लास्ट क्वेश्चन है हमारा इसका NVS 2019 के पेपर का, what is the correct order of the boiling point of boranes. देखिए बॉइलिंग पॉइंट अगर आप देखना है मोलिकुलर वेट देख लीजिए, मॉलिक्यूलर वेट बढ़ने से van der Waals force of traction बढ़ती है और van der Waals force of traction बढ़ने से बॉइलिंग पॉइंट बढ़ते हैं। तो B4H10, तो यहाँ पे बोरोन 5 हो गए भाई, तो बोरोन का एक बढ़ना और हाइड्रोजन का एक कम होना, तो यही ज़्यादा हैवी रहेगा, इसका मास ज़्यादा रहेगा, इसलिए इसके बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है। B5 है H11, तो इसका और ज़्यादा हो गया। यहाँ पे B6 है और H10, इसको आप इस तरीके से एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर भी थर्ड हो जाएगा। तो ये था जी NVS 2019 का पेपर का सॉल्यूशन। होप कि आपको काफ़ी अच्छे से ये समझ में आ गया होगा पूरा पेपर और काफ़ी हद तक आपको आइडिया लग गया होगा। तो एक बार मैं मेरा एनालिसिस भी बता देता हूँ कि क्या कहता है। देखिए भाई यहाँ पे जो केमिस्ट्री सब्जेक्ट है उसके 60 क्वेश्चन पूछे गए थे, केमिस्ट्री जो सब्जेक्ट है उसके 60 क्वेश्चन पूछे गए थे, और मैं ये कहूँगा यहाँ पे ज़्यादा नहीं तो 40 प्लस क्वेश्चन ऐसे थे जो आपका बिल्कुल 11th 12th level के थे। 40 प्लस क्वेश्चन 11th 12th level के थे। इसको आप 40 to 50 भी लेके जा सकते हैं, 40 to 50। 10 question ऐसे थे, 10 क्वेश्चन ऐसे थे जिनमें से 2-4 क्वेश्चन थोड़े से, मतलब 2 से 4 क्वेश्चन थोड़े से बढ़िया कंसेप्ट के पूछे गए थे, मतलब 2 से 4 क्वेश्चन ही ऐसे थे जो BSc MSc level के थे। BSc level के बोलो, MSc level का कोई खास था नहीं। उसके अलावा जो बच गए भाई आपका यहाँ पे बोलो कि बेसिकली 4 से 6 क्वेश्चन वो थोड़ा सा लर्निंग बेस्ड वाले थे, याद रखने वाले थे, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन थे। आपको जैसे अमीनो एसिड्स के कुछ भाई आपको अमीनो एसिड की स्ट्रक्चर का आइडिया होना चाहिए, तो लेवल कोई इतना ज़्यादा हाई आता नहीं है। हालांकि मेरे पास NVS का एक और पेपर अवेलेबल है जो कि 2019 में ही हुआ था, लेकिन वो इस पेपर से अलग है। उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो थोड़े से अच्छे लेवल के पूछे गए थे, तो बहुत जल्दी उस पेपर का सॉल्यूशन भी डिस्कस किया जाएगा आप सभी के साथ।
तो भाई मैं तो आपको बार बार यही रिकमेंड करूंगा, जो आपने पीजीटी वाला कोर्स ज्वाइन किया है PadhRe IIT JAM app पे, अगर आप इसको काफ़ी अच्छे से कवर कर लेते हैं, 11th 12th के लेक्चर्स भी, बीएससी और एमएससी लेवल के लेक्चर्स भी, टेस्ट सीरीज लगा लेते हैं, PYQ solve कर लेते हैं, तो कोई भी एंट्रेंस मुश्किल होने वाला नहीं है, कोई भी पीजीटी एग्जाम मुश्किल होने वाले नहीं है आपको। और आप जब पढ़ते होंगे, जब वीडियो लेक्चर देखते होंगे, तो आपको खुद को भी कॉन्फिडेंस आता होगा कि हाँ सर बिल्कुल आराम से कर देंगे, बहुत आसान चीज़ें हैं ये तो, ठीक है। तो भाई लगातार अपना कोर्स को कंप्लीट करते रहिए एंड अच्छे से आप पढ़ाई करते रहिए, ज़रूर आपका पीजीटी में कहीं ना कहीं सिलेक्शन होगा। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.